बरखा अपने कपड़ों की अलमारी खोलकर कुछ ढूंढ रही थी। तभी उसकी नज़र एक एल्बम पर जाती है, जिसमें एक फ़ोटो को देखकर उसके आँसू निकल आते हैं। तभी मनीष उसे कहता है,
बरखा, फिर ये एल्बम खोलकर बैठ गई। छह साल हो गए हैं, अब तो याद करना छोड़ दो अपने भाई को। जब वो लोग तुम्हें याद नहीं करते तो तुम क्यों अपना मन दुखा रही हो?
कैसे याद ना करूँ? अगले महीने भाई दूज है, याद तो आएगी ना? और मुझे पता है अनिल भैया भी मुझे याद कर रहे होंगे। काश उस दिन एक बार तो उन्होंने मेरी बात पर विश्वास किया होता तो हम दोनों भाई बहनों के बीच ये गलतफहमी ना होती।
अनिल जी, ये आपके पापा ने मरते वक्त जो वसीयत बनाई थी, उसके हिसाब से आपके और बरखा बिटिया के बीच ये जायदाद बांटी जाएगी।
वकील साहब, इसमें हमारे बच्चों के नाम कोई हिस्सा नहीं है, जबकि बरखा की बेटी के नाम पापा जी ने जन्म के वक्त पचास लाख की एफडी पहले ही करवा दी थी। अब बरखा को भी उनके मरने के बाद आधा हिस्सा मिल जाएगा।
रागिनी जी, ये एफडी बरखा बिटिया की बेटी के जन्म के समय की है।
तो फिर जायदाद में से बरखा को वैसे भी कुछ नहीं मिलना चाहिए। तभी बरखा भी आ जाती है। बरखा, तुम तो ठीक रही, पचास लाख रुपए भी हथिया लिए और आधी जायदाद भी हड़प ली। पर भाभी, हुआ क्या है?
बरखा, रागिनी सही बोल रही है। पापा ने लग रहा है तुम्हें ही हमेशा अपनी औलाद माना, तभी मेरे बच्चों के नाम कुछ नहीं कर गए।
कैसी बातें कर रहे हो भैया? मैंने कभी इस बात के लिए नहीं सोचा। आप चाहते हो तो मैं सारी जायदाद आपके नाम कर देती हूँ, पर इस तरह से मुझसे रिश्ता तो मत तोड़ो।
मतलब तू मेरे नाम ये जायदाद कर दे और दुनिया वाले ये कहें कि मैं बहन के हिस्से के भी पैसे खा गया। ये तो पापा जी को सोचना चाहिए था जब वो जायदाद के कागज़ बना रहे थे। रागिनी, इसे बोल दो, आज के बाद मेरा इससे कोई मतलब नहीं है।
पर भैया, मेरी गलती क्या है?
गलती तेरी नहीं, मेरी है मेरी। मेरा ही नसीब खराब है कि तू मेरी बहन है। आज के बाद मेरा और तेरा रिश्ता खत्म।
भैया, पैसों के लिए आप अपनी बहन से रिश्ता तोड़ दोगे। आप एक बार बोल कर तो देखते मैं सब कुछ आपके नाम कर देती। दोनों बहन भाइयों को मिले छह साल हो गए थे। अनिल और रागिनी का पाँच साल का बेटा हो चुका था। एक दिन उसके स्कूल से उसकी टीचर का फ़ोन आया। रागिनी जी, आपका बेटा अंश प्लेग्राउंड में खेलते हुए बेहोश हो गया है। रागिनी और अनिल अंश को अस्पताल ले जाते हैं। डॉक्टर उन्हें बताता है।
सारी रिपोर्ट्स आ गई हैं। हमें पता चला है कि अंश के दिल में छेद है। इसका ऑपरेशन करना होगा। इसके लिए आपको हार्ट सर्जन से बात करनी होगी। हाँ हाँ डॉक्टर साहब आप बताइए किससे बात करनी होगी? कितने भी पैसे लगे मैं अपने बेटे के लिए लगाऊँगा। देखिए, मेरी नज़र में सबसे बेस्ट और जाने माने स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर मनीष, जिनकी आज तक एक भी हार्ट सर्जरी फेल नहीं हुई है। मेरी माने तो आपको उनसे अच्छा हार्ट सर्जन कहीं नहीं मिलेगा।
डॉक्टर मनीष का नाम सुनकर अनिल और रागिनी चौंक जाते हैं।
भैया, आज भाई दूज का त्योहार है। मैं आपको हमेशा अपने हाथों से भाई दूज का तिलक करती हूँ। क्या मैं आपको भाई दूज का तिलक करने आ सकती हूँ? कौन है जी फ़ोन पर? एक मिनट। आज के बाद दोबारा इन्हें फ़ोन करके बहलाने फुसलाने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। या फिर तू समझती है कि ये भाई बहन के रिश्ते में जो दरार है उसे तू आंसुओं के सीमेंट से भर देगी तो ये तू भूल जा। आज के बाद फ़ोन मत कर लेना यहाँ। अनिल, मैंने बरखा के साथ इतना बुरा व्यवहार किया है। मेरे तो हाथ काँप रहे हैं उसे फ़ोन मिलाते भी।
पर रागिनी, ये हमारे बच्चे अंश की ज़िंदगी का सवाल है। हमें मनीष जी से बात करनी ही होगी। हाँ लेकिन मुझे लगता है पहले मुझे बरखा से बात करनी चाहिए, पर किस मुँह से मैं बरखा को फ़ोन मिलाऊँगा?
देखिए, फ़ोन तो करना ही पड़ेगा। हमारे लिए अंश की ज़िंदगी बचाना ज़रूरी है। इसके लिए चाहे मुझे बरखा और मनीषी के पैरों में ही क्यों ना गिरना पड़े। अनिल कांपते हाथों से बरखा को फ़ोन मिलाता है। बरखा फ़ोन उठाती है। अनिल जैसे ही हलो करता है, छह साल बाद अपने भाई की आवाज़ सुनकर बरखा कुछ सेकंड के लिए चुप हो जाती है। फिर वो बोलती है, भैया, आप इतने सालों बाद आपकी आवाज़ को सुनने के लिए कान तरस गए थे। कैसे हो भैया? रागिनी भाभी कैसी है? मुझे पता चला था कि मेरा एक प्यारा सा भतीजा है। अब तो वो पाँच साल का हो गया होगा। बरखा की बातें सुनकर अनिल फूट फूट कर रो पड़ता है। क्या हुआ भैया? सब ठीक तो है ना? आप रोने क्यों लगे? मुझे बताओ क्या हुआ है? मेरा दिल घबरा रहा है। अनिल बरखा को रोते हुए सारी बात बताता है, जिसे सुनकर बरखा भी घबरा जाती है और रोने लगती है। अनिल उसे बताता है,
बरखा, डॉक्टर ने कहा है कि सिर्फ़ मनीष जी ही अंश के दिल का ऑपरेशन कर सकते हैं। उनके अलावा बेस्ट हार्ट सर्जन कोई नहीं है।
भैया, आप चिंता मत करो, मैं मनीष से बात करती हूँ। शाम को जब मनीष घर आता है तो बरखा उसे सारी बात बताती है, जिसे सुनकर मनीष उसे कहता है,
बरखा, मैं एक डॉक्टर हूँ। किसी मरीज़ की जान बचाना मेरा फ़र्ज़ है, पर क्या तुम वो दिन भुला पाओगी जब अनिल और रागिनी ने तुम्हारी छह साल तक कोई सुध नहीं ली? तुम हर राखी, हर भाई दूज पर अपने भाई का इंतज़ार कर रही हो। तुम्हारी गलती ना होते हुए भी तुम्हें रिश्तों से दूर रहने की सजा मिली।
कोई बात नहीं मनीष, आज भैया भाभी को मेरी ज़रूरत है और भगवान भी यही कहते हैं कि भूल तो सभी मनुष्यों से होती है और अगर आज हमने उनकी मदद नहीं की तो हम भगवान से भी नज़रें नहीं मिला पाएँगे। प्लीज़ आप उनकी मदद करो और एक डॉक्टर होने का फ़र्ज़ निभाओ। बरखा के कहने पर मनीष अनिल और रागिनी के बेटे अंश का ऑपरेशन करता है। ऑपरेशन कामयाब होता है। अनिल मनीष से भी माफ़ी मांगने लगता है, पर मनीष उसे गले लगा लेता है। रागिनी भी बरखा के गले लग जाती है। कुछ दिन बाद अंश को हॉस्पिटल से छुट्टी मिल जाती है। सब लोग मिलकर दिवाली का त्योहार मनाते हैं और फिर भाई दूज का दिन आता है। बरखा अनिल को भाई दूज का तिलक करती है। बरखा की बेटी शाइना भी अंश को तिलक लगाती है।
बरखा मेरी बहन, आज तूने भाई दूज का तिलक करके मुझे माफ़ी दे दी। मेरी बहन, आज तूने ये साबित कर दिया कि भाई बहन का रिश्ता पक्के धागों से बंधा होता है।
और फिर भाई दूज का त्योहार करके अनिल और बरखा एक दूसरे के गले लगकर रोने लगते हैं। उस दिन दोनों की आँखों में खुशी के आँसू थे।
पांच दिन की दिवाली के त्योहार का आज आखिरी दिन है। भाई दूज का त्योहार भाई बहन के स्नेह को दर्शाता है। इस दिन बहन अपने भाइयों का टीका करती हैं और लंबी उम्र की प्रार्थना करती हैं। ये त्योहार दिवाली के दो दिन बाद मनाया जाता है। भाई दूज का त्योहार कार्तिक मास की द्वितीया को बनाया जाता है। आइए अब जानते हैं भाई दूज की कथा के बारे में। pauranik katha अनुसार भगवान सूर्यदेव की पत्नी छाया थी। उनकी कोख से यमराज और यमुना का जन्म हुआ था, लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब छाया सूर्य का तेज सहन नहीं कर पाने की वजह से उत्तरी ध्रुव में रहने लगी। छाया के साथ यमराज और यमुना भी रहने लगे। एक समय के बाद यमराज ने अपनी यमपुरी नगरी को बसा लिया और यमुना गोलोक में निवास करने लगी, लेकिन दोनों में स्नेह सदैव बना रहा। यमुना अपने भाई यमराज को अपने घर इष्ट मित्रों सहित हमेशा भोजन के लिए आमंत्रित करती थी, लेकिन यमराज उन्हें टालते रहते थे। कार्तिक शुक्ल द्वितीया का दिन आया और यमुना ने फिर यमराज को अपने घर भोजन के लिए निमंत्रण दिया और इस बार अपने भाई से वचन ले लिया। यमराज ने सोचा कि मैं तो प्राणों को हरने वाला हूं, भला मुझे कोई अपने घर क्यों बुलाना चाहेगा। यदि बहन ने इतने प्यार से बुलाया है तो मैं अपने धर्म का पालन करूंगा। वहीं यमराज ने बहन के घर जाते वक्त नरक के सभी जीवों को मुक्त कर दिया। यमराज को अपने घर देखकर यमुना खुशी से झूम उठी। उसने अपने भाई का स्वागत किया और उसके समक्ष अनेक व्यंजन परोसे। यमुना के इस आतिथ्य सत्कार से प्रसन्न होकर यमराज ने अपनी बहन से वरदान मांगने के लिए कहा। यमुना ने यमराज से कहा कि वो प्रत्येक वर्ष कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि में आप मेरे घर आया करें। साथ ही उन्होंने ये कहा कि उनकी तरह कोई भी बहन इस दिन यदि अपने भाई का विधि पूर्वक तिलक करे तो उसे यमराज यानी मृत्यु का भय न हो। यमराज ने मुस्कुराते हुए तथास्तु कहा और यमुना को वरदान देकर यमलोक लौट आए। तब से लेकर आज तक हिंदू धर्म में भाई दूज की परंपरा चली आ रही है। भाई दूज की पूजा विधि। भाई दूज एक ऐसा पर्व है जो भाई बहन के प्रेम और स्नेह का प्रतीक माना जाता है। भाई दूज के मौके पर बहनें श्रद्धा भाव के साथ अपने भाई का तिलक करके उनकी समृद्धि और सुख की कामना करती हैं। इस दिन प्रातःकाल स्नान आदि के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण कर श्री विष्णु भगवान और गणपति की पूजा करनी चाहिए और इसके बाद भाई का तिलक करने के लिए आरती का थाल सजाएं। थाल में कुमकुम, सिंदूर, चंदन, फल, फूल, सुपारी आदि रखने के बाद अपने भाई को चौकी पर बैठाकर शुभ मुहूर्त में उसका तिलक करें। तिलक के बाद पान, सुपारी, बताशे, गोला, वस्त्र और काले चने आदि भाई को देने चाहिए और इसके बाद भाई की आरती करें।